लेकिन इतने हद से ज़्यादा यहाँ पे controversy हो रही है कि आप पूछने का बात नहीं। तो आप लोग भी यही मैं है गाइस, मैं हूँ आर्यन कुमार, आप लोग को छोटा भाई। तो आज मैं बात करने वाला हूँ controversy के लेकर। इतना हद से ज़्यादा controversy हो रही है आपका मेरठ कांवड़ यात्रा को लेकर, डीजे को लेकर, इतना हद से ज़्यादा हो रही है कि आप बोलने का लायक नहीं। क्योंकि हम बात करें अपनी झारखंड को लेकर तो हमारे झारखंड में ऐसा controversy कभी नहीं होती। इतने बड़े बड़े डीजे हैं आप लोग का, और बहुत हाई लेवल में भी यहाँ पे कंपटीशन होता है, लेकिन कभी भी ऐसा controversy नहीं होता है। आप बंगाल भी चले जाइए, बंगाल में भी एक से एक सेटअप है आपका। मैं बात करूँ बर्मन बर्मन म्यूजिक हो गया, पावर म्यूजिक हो गया, और बहुत सारा डॉल्फिन हो गया। और आप बात करें झारखंड में भी तो djsarzen हो गया, पंकज हो गया, सस्सी हो गया, जय भोले जय भोले हो गया, डीजे नीरज भी हो गया, और डीजे विशाल भी हो गया। एक से एक बड़े बड़े यहाँ पे सेटअप है, कभी भी आप नहीं सुने होंगे controversy को लेकर। आप आप यूट्यूब में भी सर्च मार के देखिए, आपको कहीं ऐसा नहीं मिलेगा controversy के लेकर, क्योंकि हद से ज़्यादा वहाँ से वीडियो आ रही है, इंटरव्यू से और बहुत सारे ऐसे माध्यम से आ रही है। इतना controversy हद से ज़्यादा हो रही है। तो मैं यही बोलना चाहूँगा, आप लोग से अनुरोध है कि आप controversy इस टाइप का ना करें, क्योंकि वो कांवड़ यात्रा है, वहाँ पे डीजे माहौल ऐसा बना के रखे ताकि इंजॉय कर सके सभी पब्लिक वहाँ पे। और आप लोग ऐसा डीजे को लेकर इतना controversy कर रहे हैं कि ताकि आगे जाके कोई मैटर हो सके, ताकि वो पुलिस एक्शन या इसके विवाद में कुछ ले सके, पुलिस लोग एक्शन ले सकता है इस चीज़ में। तो अगर मैं बात करूँ जैसे कि dj chaudhary हो गया, djsarzen हो गया, ये दोनों पार्टी आए थे, ये जो राकेश भैया का टीम उसके यूट्यूब चैनल पे आए थे, तो वो बात कर रहे थे ये controversy को लेकर। तो ये बात सही, मैं यही बोलना चाहूँगा कि controversy इतना हद से ज़्यादा हो रही है, तो आप लोग ये कीजिए कि आप लोग दोनों जितने सारे से controversy हो रहे हैं, तो आप लोग सब लोग मिल के एक जगह बात बात कर लीजिए ना। आप लोग ऐसा ग्राउंड में बुलाइए, कहीं ऐसा प्लेस में बुलाइए, ताकि वहाँ पे 100-200 आदमी वहाँ पे बैठ के और इस चीज़ को बात को रखे कि ये controversy किस लिए हो रहा है, किस कारण से हो रही है, होगा क्या डीजे में कंपटीशन होगा। तो कंपटीशन तो सबसे है, मैं बात करूं कंपटीशन है तो कंपटीशन हो गया, एक दूसरे से सबसे रहता कंपटीशन। आज के डेट में आप मार्केट में भी चले जाइए तो एक दूसरे से कंपटीशन रहती है। क्यों? क्योंकि वो मार्केट है, मार्केट में भी एक दूसरे का सामान को भी लेकर चलते हैं, वो कम में दे रहा तो वो ज़्यादा में दे रहा है। तो ये कंपटीशन का ज़माना है ये दुनिया, तो ये कंपटीशन होगा, ये चीज़ हम लोग भी जानते हैं, उस चीज़ को एंजॉय भी हम लोग भी करेंगे, बाकी पब्लिक भी करेंगे एक तरीका से। लेकिन इतने हद से ज़्यादा यहाँ पे controversy हो रही है कि आप पूछने का बात नहीं। तो आप लोग भी यही मैं बताना चाहूँगा कि इतना हद से ज़्यादा controversy ना करें। और मैं बोलना चाहूँगा जो इस टाइप का वीडियो बना रहे हैं, आप लोग को लगता है कि इस टाइप का controversy हो रहा है, तो आप लोग आपस में आके समझौता करें, क्योंकि क्यों हो रही है controversy, ताकि आप लोग जो डीजे रावण हो गए हैं, dj chaudhary हो गए हैं, djsarzen हो गए, एक जगह आप लोग बात कर लें, जो जो जिससे जिससे मतभेद लगता है आप लोग एक जगह इकट्ठा कर लें, फ़ोन में बात करके उस चीज़ को, वो वीडियो को आप सोशल मीडिया पे ना डालें। सबसे पहली बात, उस वीडियो को आप सोशल मीडिया पे ना डालें, आप उस वीडियो को वहाँ पे कोई वीडियो किसी को बनाने मत दीजिए, मेरा यही अनुरोध है, ताकि वहाँ का जो बातचीत हुआ रहेगा वहीं तक वो बात को दबा रहे, क्योंकि वो सोशल मीडिया में तक ना पहुँचे। तो मैं यही बोलना चाहूँगा, आप लोग संगठन कर लें, एक साथ में मिलजुल के अपने से समझौता कर लें। जितने सारे टीम वाले हैं, जितने बड़े बड़े डीजे वाले हैं, वहाँ पर एक जगह इकट्ठा होके आप एक दूसरे का अपना राय रखें, बातचीत को करके और संगठन संगठन कर ले, ताकि आगे जाके कुछ मैटर ना हो और एक साथ होकर कांवड़ यात्रा का सब लोग एंजॉय करके मज़ा करें और कांवड़ यात्रा को अच्छा पूर्वक से पार करें। क्योंकि ये बाबा का मेला है, यहाँ पे कांवड़ लेके जाना, तो आपको कंपटीशन करना तो कांवड़ में करिए। चलिए कांवड़ में कौन सबसे ज़्यादा दूर लेके जा सकता, किसका कांवड़ अच्छा है, कंपटीशन करना तो उसमें कीजिए गाइस। आप लोग देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे इतने गर्मी पड़ रही है, झारखंड में भी गर्मी पड़ रही है, अब शायद वहाँ पे भी इतनी गर्मी पड़ रही होगी। आप लोग देख सकते हैं मैं पेड़ के नीचे बैठा हूँ, अभी वीडियो बना रहा हूँ। मैं वीडियो में देखा इतनी हद से ज़्यादा controversy, आप जैसे मोबाइल खोलो भाई controversy खाली वीडियो। तो गाइस मैं यही अनुरोध करूँगा, मैं किसी को लेकर ये नहीं बोलना चाहता हूँ, मैं किसी को टोन नहीं मार रहा हूँ, बस यही बोलूँगा आप लोग जितने भी हैं एक साथ में मिल के बात करें, उस वीडियो को सोशल मीडिया पे ना डालें। आप लोग सब इकट्ठे हो जाएं, जैसे djsarzen हो गया जो टीम बुक किए हैं, आप लोग का डीजे रावण हो गया, डीजे धड़कन हो गया, सब एक साथ में एकजुट एक जगह आप लोग बैठ जाइए और उस चीज़ को आप मीटिंग करके उसको क्लियर कीजिए क्यों ऐसा हो रहा है, है कि नहीं, और उस वीडियो को सोशल मीडिया में ना डालें। मेरा राय मानना है, बाकी आपका जो इच्छा करे वो कीजिए, लेकिन एक उस चीज़ को आप नहीं डालेंगे सोशल मीडिया में, वो बात को वहीं पे दबा का दबा रह जाएगा और कुछ मैटर आगे भी ना फैलेगा। तो मैं यही बताना चाहता हूँ आप लोग से क्योंकि controversy एकदम करना बंद कर दीजिए गाइस, चाहे जो हो, चाहे कोई भी कर रहा हो या यूट्यूबर कर रहा हो या इंटरव्यू वाले बोल रहे हो उल्टा सीधा, तो वो चीज़ बंद कर दे ताकि अच्छा रहेगा। समझ गए। हमारे झारखंड में कभी नहीं होते, आप वीडियो उठा के बहुत सारे आप देख लीजिए, झारखंड में, बंगाल में, बिहार में, आप लोगों को सटा हुआ बंगाल भी है हम लोग का झारखंड से, कभी भी कंपटीशन इतना हाई हाई लेवल का हुआ, लेकिन कभी भी controversy कभी नहीं हुआ गाइस डीजे को लेकर। क्योंकि जब भी देखो खाली डीजे को लेकर controversy, खाली डीजे को लेकर controversy. तो गाइस ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। तो चलिए इसी बातों इसी बातों के साथ में हम विराम लेते हैं। तो जय हिंद, जय भारत, टाटा, बाय बाय।